चारा गोटाले में मुख्य आरोपी के तौर पर ज़ारखंड जेल में सजा काट रहे लालू प्रसाद यादव की तस्वीरे इन दिनों खूब देखने को मिल रही है। इस समय 15 से ज़ादा बिमारियों ने घेरा हुआ है जिसका इलाज राची के रिम्स अस्पताल में चल रहा है। अस्पताल में होने के चलते हर सनिवार वे तीन लोगों से मुलाकात कर सकते हैं। ऐसे में बीते सनिवार बिहार की जगदीशपूर में वधायक राम विशून सिंग और फ्लोहिया लालो से मलने अस्पताल पहुँचे थे। इस मुलाकात के बाद से ही शोशल मीडिया पर ये तस्वीर वाइरल हो रही है। इसमें विधायक और लालो प्रसाद दाल, चावल और सबजी का अनंद लेते हुँए दिख रही है। जानकारी के अनुसार, 45 मिनट तक चली मुलाकात के खत्म होने के बाद, विधायक ने अस्पताल से बाहर आखियर मीडियास के अंदर हुई बातों का जिक्र किया। विधायक ने बताया कि लालो पटना में आई बाड़ और उससे फैली बीमारियों को लेकर चिनते थे। उन्होंने पार्टी को विधान सबा उप चुनाव में पूरी ताकत लगा कर जीतने का संदेश दिया है। साथ ही आगामी जारखन विधान सबा चुनावों में महागट बंदन कर जीत हासल करने को पक्का बताया। अस्पदाल में विधायक राम विन्यू सिंग और लालु प्रशाद यादव के मुलाकात की तस्वीर बाइरल हुई। इसमें दोनों दाल चावल खाते दिखें। शोचल मीडिया पर लोग इस बारे में चर्चा कर रहे हैं। यूजर्स का कहना हैं कि विधायक बिमार का हाल चाल लेने गए थे या दाल चावल खाने। तस्वीर में तो लालु प्रशाद यादव स्वस्त दिख रहे हैं।